चतुराई से सभी दरबारी जलते थे। वे अपने आप को बीरबल के पद पर देखना चाहते थे। एक दरबारी ने कहा, जहांपनाह, हम भी बीरबल की तरह चतुर और बुद्धिमान हैं, परंतु आप हमारी ओर कभी ध्यान नहीं देते। मेहरबानी करके हमें कम से कम एक मौका तो दें। बादशाह अकबर बोले, तो तुम लोगों को लगता है कि मैं बीरबल की झूठी तारीफ करता हूँ। आज मैं तुम लोगों के सामने एक चुनौती रखने जा रहा हूँ। अगर तुम उसे पूरा कर सके तो मैं यह मान लूंगा कि बीरबल ही एकमात्र अक्लमंद दरबारी नहीं है।
पेमेंट चाहे बड़ी हो या छोटी, पेमेंट कोई भी पेटीएम से ही, किसी भी क्यूआर पे, कोई भी मोबाइल नंबर, सीधा बैंक अकाउंट में पैसे भेजो, हर पेमेंट के लिए।
पेटीएम करो।
जी जहांपनाह। बोले, क्या चुनौती है? एक दरबारी ने पूछा। उसने सोचा कि आज उसे अपनी योग्यता दिखाने का मौका मिल ही गया। वह बादशाह की चुनौती पूरी करके बीरबल से बाजी मार ले जाएगा। बादशाह अकबर बोले, तुम्हें तीन सिक्कों से तीन चीजें खरीद कर लानी हैं। ये तीन चीजें यहाँ, वहां और न यहाँ न वहां की होनी चाहिए। बादशाह अकबर की बात सुनकर उस दरबारी के होश उड़ गए। यह कैसी अजीब सी चुनौती है। पहले तो उसने सोचा कि हार मान ले, लेकिन फिर सोचा कि क्यों न अपनी ओर से एक कोशिश कर ली जाए। तत्पश्चात वह दरबारी शहर के सबसे बड़े व्यापारी के पास गया और उससे बोला, जनाब, मुझे तीन सिक्कों से यहाँ, वहाँ और न यहाँ न वहाँ की चीजें चाहिए। व्यापारी बोला, हुजूर, अगर आप बुरा न माने तो एक बात कहूँ। मुझे लगता है कि आपके दिमाग में कोई खराबी है। ऐसी कोई चीज हमारे यहाँ नहीं मिलती। फिर वह दरबारी दूसरे व्यापारियों के पास गया, लेकिन वे चीजें कोई नहीं बेचता था। सारा दिन इधर-उधर दौड़ने के बाद वह अंततः दरबार में वापस आ गया। उसने अकबर से कहा, क्षमा करें जहांपनाह, मैं आपकी चुनौती पूरी नहीं कर सकता। तब बादशाह अकबर ने बीरबल को बुलाया और यही चुनौती पूरी करने को कहा। बीरबल तुरंत दरबार से चले गए। सभी दरबारियों ने सोचा कि बीरबल भी यह चुनौती पूरी नहीं कर सकते, क्योंकि अकबर ने ऐसी चीजें खरीदने को कहा था जो दुनिया में कहीं नहीं मिल सकती थीं।
सभी दरबारी यह सोच रहे थे कि आज बीरबल को भी हार माननी पड़ेगी, उन्हें भी सबके सामने अपमानित होना पड़ेगा। परंतु ये क्या, बीरबल दो घंटे बाद दरबार में वापस आ गए। सभी दरबारी और मंत्री यह देखकर हैरान हुए कि बीरबल ने इतनी जल्दी चुनौती कैसे पूरी कर ली। अब वे लोग यह देखना चाहते थे कि बीरबल क्या खरीद कर लाए थे। अकबर ने पूछा, बीरबल, क्या तुम यहाँ वहाँ और न यहाँ न वहाँ खरीद लाए? बीरबल ने सलाम करते हुए कहा, जहांपना, मैंने यहाँ एक सिक्के से मिठाई खरीदी, फिर एक सिक्का भगवान के नाम पर भिखारी को दिया जो वहां गया। तत्पश्चात तीसरे सिक्के से मैंने जुआ खेला जो न यहाँ न वहां कहीं नहीं गया। बादशाह अकबर बीरबल के इस उत्तर से बहुत संतुष्ट हुए। इस तरह बीरबल ने साबित कर दिया कि वे सबसे बेहतर हैं। ऐसी स्थिति में दरबारियों के चेहरे देखने लायक थे। एक दिन बादशाह अकबर अपने दरबार में मंत्रियों तथा दरबारियों के साथ किसी गंभीर विषय पर चर्चा कर रहे थे। तभी दरबान ने आकर कहा, जहांपना, बाहर तीन व्यक्ति आए हैं, वे आपसे मिलना चाहते हैं, उन्हें अंदर भेज दूं? बादशाह अकबर ने दरबान से पूछा, वे लोग कौन हैं? क्या उनके बीच कोई झगड़ा हो गया है? क्या वे किसी परेशानी में हैं? उनसे पूछ कर बताओ कि वे हमसे क्यों मिलना चाहते हैं। हम अभी दरबार की कार्यवाही में बहुत व्यस्त है। दरबान बोला, नहीं जहांपना, इनमें से कोई बात नहीं है, दरअसल वे आपके शाही सलाहकार करना चाहते हैं। दरबान की बात सुनकर अकबर चकित रह गए। उन्हें अच्छी तरह मालूम था कि किसी व्यक्ति की अकलमंदी और चतुराई की परख कैसे की जानी चाहिए। उन्होंने दरबान से कहा, शाही सलाहकार बनने की इच्छा रखने वाले तीनों व्यक्तियों को दरबार में पेश किया जाए। तीनों व्यक्तियों ने दरबार में आकर बादशाह को सलाम किया। उनमें से एक ने कहा, जहांपना, आपने हमें दरबार में आने की अनुमति दी, आपकी बड़ी मेहरबानी है। हम आपके शाही सलाहकार बनने की इच्छा से यहाँ आए हैं। बादशाह अकबर को यह एहसास हुआ कि तीनों व्यक्ति अपनी बुद्धिमत्ता के घमंड में चूर है।
उन्होंने निर्णय किया कि वे उन्हें सबक सिखाएंगे। जय बोले, आप लोग शाही सलाहकार बनने के लिए यहाँ आए हैं, परंतु केवल आपके चाहने से ऐसा नहीं होगा। मैं आप तीनों को एक चुनौती दूंगा और उसे आप तीनों को पूरा करके दिखाना है। अब आप लोग एक रेशमी कपड़ा ले और उससे मुझे पूरी तरह ढक दें। याद रखें कि कपड़ा मुझे पूरी तरह ढक ले। फिर अकबर ने उन्हें एक रेशमी कपड़ा दिलवाया। पहले व्यक्ति ने जब बादशाह अकबर को ढकना चाहा तो उसे लगा कि वह कपड़ा तो छोटा है। उसने कपड़े को फैलाना चाहा परंतु यह संभव नहीं हुआ। तभी दूसरा व्यक्ति आगे आया। उसने भी अपनी ओर से हर तरह से प्रयास किया परंतु वह भी सफल नहीं हो सका। फिर तीसरे व्यक्ति की तिकड़म भी किसी काम नहीं आई। वे तीनों व्यक्ति इतना आसान सा काम भी नहीं कर सके। फिर अकबर ने बीरबल को बुलाया और कहा, बीरबल, यह तीनों शाही सलाहकार बनना चाहते हैं परंतु इनसे छोटा सा काम नहीं हो पाया, इस कपड़े से मुझे ढक सके। अब तुम्हें इन्हें बताना है कि यह काम कैसे किया जा सकता है। बीरबल ने बादशाह अकबर को सिंहासन पर बिठाया और बोले, जहां पनाह, जब हम सभी बैठे हुए हैं तो आपको खड़े नहीं रहना चाहिए। आप यहाँ बैठ जाएं। जब बादशाह अकबर बैठ गए तो बीरबल ने उसी कपड़े से उन्हें पूरी तरह ढक दिया। अब उन्हें सपने में कोई परेशानी नहीं हो रही थी। इसके पश्चात बादशाह अकबर ने मुस्कुराते हुए उन तीनों व्यक्तियों से कहा, ऐसी बुद्धि पाना आसान नहीं होता। यह सब इतना सरल नहीं है जितना देखने में लगता है। आप आप लोग समझ गए होंगे कि बीरबल आज इस स्थान पर क्यों है और आप लोग एक बार बादशाह अकबर ने बीरबल की बुद्धि की परीक्षा लेनी चाहिए। उन्होंने बीरबल से पूछा, बीरबल, क्या बुद्धि की खेती की जा सकती है? बीरबल सोचते हुए बोला, जी हुजूर, जरूर की जा सकती है। यह सुनकर अकबर बोले, तो ठीक है, तुम बुद्धि की खेती करो और उसका फल हमारे लिए लेकर आओ। बीरबल बोले, जैसा आपका हुक्म, मैं जल्दी ही बुद्धि की खेती करके उसका पहला फल आपको भेंट करूंगा। सभी दरबारी अकबर और बीरबल की बातें सुन रहे थे। वे हैरान थे कि बीरबल बुद्धि की खेती कैसे करेंगे और कैसे बुद्धि का फल बादशाह को भेंट करेंगे। दरबार के समाप्त होने पर बीरबल सीधे राजमाली के पास जा पहुंचे और बोले, राज उद्यान में कद्दू की बेलों पर क्या कद्दू आ रहे हैं? माली बोला, हुजूर, आ तो रहे हैं, पर अभी वे टमाटर जितने ही छोटे हैं। यह सुनकर बीरबल बहुत प्रसन्न हुए।
उन्होंने माली के कान में कुछ कहा, फिर वे अकबर के पास गए और बोले, जहांपना, मैंने बुद्धि की खेती शुरू कर दी है। मैं कुछ दिनों में आपको बुद्धि का पहला फल भेंट कर दूंगा। कुछ दिनों के बाद बीरबल राज उद्यान में फिर गए। वहां माली ने छोटे छोटे कद्दू को घड़े के अंदर डाल रखा था। यह देखकर बीरबल वापस लौट आए। उधर कद्दू मटकों में ही बड़े होने लगे। कुछ दिनों बाद कद्दू इतने बड़े हो गए कि पूरे मटकों में समा गए। बीरबल ने सारे कद्दू मटकों सहित कटवा लिए और अकबर के पास संदेश भिजवाया, कल सुबह मैं बुद्धि का पहला फल लेकर दरबार में आ रहा हूँ। अगले दिन दरबार में सब बेसब्री से बीरबल का इंतजार करने लगे। तभी बीरबल दो मटके लिए दरबार में उपस्थित हुए और अकबर से बोल, जहांपना, मैं बुद्धि के फल ले आया हूँ, किंतु ये फल बड़े नाजुक हैं। याद रहे, इन मटकों में से फल निकालते समय ध्यान रखिएगा कि न तो बुद्धि का फल कटे और न ही मटके फूटें। यह सुनकर बादशाह हैरान रह गए। उन्होंने मटके में झांक कर देखा तो वे बहुत हंसे। वे बीरबल की बुद्धिमानी से बहुत प्रसन्न हुए। सभी दरबारी भी बीरबल की प्रशंसा करने लगे।